संसद के मानसून सत्र के आज आठवें दिन भी दोनों सदनों में जमकर हंगामा हुआ, जिसके बाद लोकसभा और राज्यसभा की कार्यवाही स्थगित कर दी गई। पिछले सात दिनों की कार्यवाही भी Manipur मामले पर पीएम मोदी के जवाब देने की मांग को लेकर हुए हंगामे के चलते ही नहीं चल पाई थी। तो चलिए अब आपको बताते हैं आज सदन में पूरे दिन क्या कुछ हुआ है। संसद के मानसून सत्र के आठवें दिन भी संसद के दोनों सदनों में बवाल देखने को मिला। सदन की कार्यवाही शुरू होने से पहले इंडिया गठबंधन ने बैठक की, जिसमें Manipur से लौटे गठबंधन के सदस्यों ने अपनी रिपोर्ट दी, जिसके बाद सदन शुरू होते ही विपक्ष ने Manipur का मुद्दा उठा दिया। राज्यसभा में Mallikarjun Kharge के बयान को लेकर भी टकराव देखा गया। कांग्रेस सांसद जयराम रमेश ने कहा कि विपक्ष के नेता को भी सदन में बोलने नहीं दिया जा रहा है। सदन में सत्ता पक्ष के लोग खड़गे की आवाज को दबाने की कोशिश कर रहे हैं। इसे लेकर सदन में सभापति और कांग्रेस सदस्यों के बीच जमकर बहस भी हुई। इस बीच सभापति धनखड़ ने Manipur मामले में नियम एक सौ छिहत्तर के तहत चर्चा कराने के प्रस्ताव को स्वीकार कर चर्चा भी शुरू करा दी, लेकिन विपक्ष नियम दो सौ सड़सठ के तहत चर्चा कराने पर अड़ गया और इसके बाद सदन में हंगामा शुरू हो गया। दरअसल विपक्ष सदन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से Manipur पर बयान देने की मांग कर रहा है, लेकिन पीएम मोदी मानसून सत्र में अभी तक सदन में ही नहीं आए हैं। आज हंगामे के कारण संसद में दिल्ली अध्यादेश विधायक की जगह लेने वाला बिल भी पेश नहीं किया गया, लेकिन केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने लोकसभा में सिनेमेटोग्राफर संशोधन बिल 2023 को लोकसभा में जरूर पेश कर दिया। राज्यसभा में ये पहले ही पास हो चुका है। इस बीच विपक्षी सांसद अब लोकसभा स्पीकर और राज्यसभा के सभापति से मिलने की तैयारी में हैं। विपक्षी सांसदों की मांग है कि उन्हें Manipur के जमीनी हालात पर बोलने की इजाजत दी जाए। इसी के साथ कांग्रेस के सांसद रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि अड़सठ सांसदों ने Manipur पर चर्चा के लिए नोटिस दिया था, लेकिन सरकार इससे भाग रही है और वे चर्चा चाहते हैं। db live ki report.